नमस्कार दोस्तों, कौन सा देश दुनिया का सबसे ताकतवर देश है? कौन सी कंट्री दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर है? अगर इस सवाल का जवाब ढूंढने में आपको मुश्किल होती है तो जरा सोचकर देखो, किस देश की Economy सबसे बड़ी Economy है, किस देश के पास 20 ट्रिलियन डॉलर से ज्यादा का जीडीपी है, किस देश की कंपनियां दुनिया की सबसे फेमस कंपनियां हैं, किस देश की फिल्मों ने दुनिया पर सबसे ज्यादा प्रभाव डाला है, कौन से देश ने सबसे ज्यादा nobel prize जीते हैं और कौन से देश ने सबसे ज्यादा olympic medals जीते हैं, किस देश के पास दुनिया की सबसे ज्यादा स्ट्रांग मिलिट्री पावर है। इन सब सवालों का जवाब है America, America और America. लेकिन सवाल यहां पर यह है कि USA दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर कैसे बना, इन्होंने ऐसा क्या किया कि इतना ताकतवर देश बन गया इनका। इस सवाल को जानने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। ये चार्ट दिखाता है दोस्तों पिछले 2000 सालों का इतिहास, दुनिया के जीडीपी में किस देश का कितना परसेंट कंट्रीब्यूशन रहा है। आप देखोगे 1800 से पहले इंडिया और चाइना दुनिया की दो सबसे बड़ी सुपर पावर्स थी। दुनिया में ज्यादातर ट्रेड और इकोनॉमिक एक्टिविटी इंडिया और चाइना के अराउंड ही रिवॉल्व करती थी और 1800 सालों तक ऐसा ही चलता रहा। लेकिन 1900s के बाद से सिर्फ पिछले 100 सालों में ही अचानक से USA ने अपना डोमिनेंस दिखाया और दुनिया के जीडीपी में इतना बड़ा शेयर ले लिया। कैसे पॉसिबल हो पाया ये, हमें थोड़ा इतिहास में जाना पड़ेगा इसके लिए। साल 1492 की बात है कि इटालियन एक्सप्लोरर क्रिस्टोफर कोलंबस ने नॉर्थ America के पास कुछ कैरेबियन आइलैंड्स की डिस्कवरी करी। इसी के बाद से ही यूरोपियंस को America के बारे में पता चला और America की कॉलोनाइजेशन की शुरुआत हुई यूरोपियंस के द्वारा। इस दौरान America में रेड इंडियंस रहते थे, जिन्हें नेटिव अमेरिकन्स भी कहा जाता है। बहुत सारी अलग-अलग ट्राइब्स थी। स्पेन ने मोस्टली साउथ America को कॉलोनाइज किया, जिसे आज के दिन लैटिन America कहा जाता है। यही रीजन है कि ज्यादातर साउथ अमेरिकन कंट्रीज में स्पेनिश बोली जाती है। ब्रिटेन ने अराउंड 1600s में America में अपनी पहली कॉलोनी बसाई और फ्रांस ने भी कॉलोनाइजेशन स्टार्ट किया। शुरुआत में यही तीन मेन पावर्स थी, ब्रिटेन, फ्रांस और स्पेन, जिन्होंने नॉर्थ America को कॉलोनाइज किया। इसके बाद आने वाले सालों में America में रहने वाले नेटिव अमेरिकन्स की पॉपुलेशन 80 टू 90% खत्म हो गई और इसके पीछे कई रीजंस हैं, लेकिन सबसे बड़ा रीजन है जो डिजीजेस यूरोपियन कॉलोनाइजर्स अपने साथ लेकर आए थे, स्मॉल पॉक्स और इन्फ्लुएंजा जैसे डिजीजेस जिनके लिए इम्यूनिटी नहीं थी नेटिव अमेरिकन्स के अंदर। इसके भी कई दशकों बाद 4 जुलाई 1776 को अमेरिकन रेवोल्यूशनरीज ने अपना इंडिपेंडेंस डिक्लेयर किया ब्रिटिश से। तो America एक नई कंट्री बन गया। यहां पर जन्म होता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ America का। ये सब अपने आप में एक बड़ी कहानी है, लेकिन हम 1850 के बाद आते हैं, क्योंकि अगर आप चार्ट में देखोगे तो America का जो ग्राफ है वो 1850 के बाद ही ऊपर उठना शुरू हुआ है। ये वो जमाना था जब ब्रिटिश, फ्रेंच और स्पेनिश कॉलोनाइजर्स दुनिया भर के कई देशों पर, कई टेरिटरीज पर कब्जा करके बैठे थे। इंडिया भी ब्रिटिश राज की एक कॉलोनी थी।
ऐसे में USA जो देश था वो ऑलरेडी एक डेमोक्रेटिक देश बन चुका था, तो कोई भी नया देश अगर सोचता है कि मुझे USA के साथ जुड़ना चाहिए या फिर ये ब्रिटिश, फ्रेंच और स्पेनिश के अंदर इनके राज के अंदर आ जाना चाहिए, तो कोई भी देश USA से जुड़ना प्रेफर करता क्योंकि उन्हें वही फ्रीडम, वही डेमोक्रेसी मिलती जो USA में कई स्टेट्स को मिलने लग रही थी। यही रीजन था कि फ्लोरिडा, ओहायो और इलिनॉइस जैसी स्टेट्स ने प्रेफर किया कि वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ America के साथ जुड़ जाएंगे इंस्टेड ऑफ कि वो किसी स्पेनिश राज या ब्रिटिश राज के अंदर एक कॉलोनी बन के रह जाए। 1836 में टेक्सास एक स्टेट थी जिसने आजादी पाई मेक्सिको से, लेकिन मेक्सिको फिर भी उन्हें इतना तंग करने लग रहा था कि उन्होंने कहा कि हम भी जुड़ना चाहते हैं USA के साथ। और ऐसे ही धीरे-धीरे करके एक के बाद एक स्टेट USA के साथ जुड़ती गई और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ America बड़ा बनता गया। हर स्टेट का USA के साथ जुड़ने के पीछे अपना रीजन था, लेकिन ऐसा नहीं है कि America बड़ा भोला भाला देश था। मतलब एक डेमोक्रेटिक कंट्री जरूर था America, लेकिन उनके भी इंटेंशंस थे कि जितना ज्यादा वो अपनी टेरिटरी को एक्सपैंड कर सकें उतना ही अच्छा होगा। इसी रीजन से 1867 में अलास्का की जो टेरिटरी थी वो America ने रशिया से खरीद ली at a price of 7.2 million dollars. ऐसे ही एक हवाई की स्टेट है, पैसिफिक ओशन के बीचों बीच है। आप सोचोगे कि आज के दिन एक टेरिटरी जो इतनी दूर है USA से, कैसे USA का पार्ट हो सकती है, क्योंकि USA ने इस पर कब्जा किया। 1898 में USA ने किंगडम ऑफ हवाई को ओवरथ्रो कर दिया और इस टेरिटरी को भी ऑक्यूपाई कर लिया। अब कहने के लिए USA एक कॉलोनाइजर नहीं था ब्रिटेन, फ्रांस और स्पेन की तरह, लेकिन इसका बिहेवियर भी उन्हीं जैसा ही था। कुछ जगहों के पर्सपेक्टिव से देखें तो प्यूर्टो रिको, गुआम और फिलीपींस की जो एरियाज थे उन्हें भी यूएस के द्वारा एनेक्स किया गया 1898 में by the US president William McKinley. USA ने 20 मिलियन डॉलर्स दिए स्पेन को फिलीपींस अपने अंदर लेने के लिए, लेकिन आज के दिन फिलीपींस एक इंडिपेंडेंट कंट्री है क्योंकि 1946 में फिलीपींस को इंडिपेंडेंस मिल गया था USA से, तो सारा पैसा बेकार। तो 1900s तक USA एक बहुत ही बड़ा देश बन चुका था, ढेरों टेरिटरीज USA का पार्ट थी और जाहिर सी बात है जितना बड़ा देश होगा उतनी ही ज्यादा Economy आपकी बड़ी होगी, उतना ही ज्यादा जीडीपी होगा। यही रीजन है कि ग्राफ में आप देखोगे कि USA ऑलरेडी काफी बड़ा शेयर ऑक्यूपाई कर चुका है वर्ल्ड जीडीपी का। दुनिया में दो World Wars हुई थी, लेकिन ये दोनों World Wars कहां हुई थी? यूरोप में हुई थी। France, Germany, UK, Spain, Italy सब एक दूसरे से लड़ाई कर रहे थे इन दोनों World Wars में, और USA अपना साइड में दूर अलग से बैठा था। हालांकि USA ने भी पार्टिसिपेट किया था इन World Wars में, लेकिन हथियार सप्लाई किया था इन देशों को। यूएस की जमीन पर लड़ाई नहीं हुई, बहुत से अमेरिकन सोल्जर्स जरूर शहीद हुए इन दोनों World Wars में, लेकिन economically USA को ज्यादा असर नहीं पड़ा। इनफैक्ट USA इकलौती कंट्री थी जिसने प्रॉफिट कमाया इन World Wars से। इतने हथियार उन्होंने बेचे जर्मनी, फ्रांस और बाकी यूरोपियन कंट्रीज को कि ओवरऑल वो प्रॉफिट में ही रहे, और यूके, जर्मनी, फ्रांस जैसी जो कंट्रीज थी इनके अंदर पूरी तबाही मच गई। ऐसा नहीं है कि USA ने कुछ ज्यादा नाजायज फायदा उठाने की कोशिश करी इस सारी तबाही से, बस ये चांस की बात थी कि USA economically प्रॉफिट में रहा World Wars के दौरान। बात क्या थी, जब यूरोपियन कंट्रीज में जंग छिड़ी यूरोपियन लोगों को लगा कि हमारी करेंसी का तो अब सत्यानाश होने वाला है, हमारी Economy डूबने वाली है, तो हम क्या करते हैं, अपना पैसा बचाने के लिए यूएस डॉलर खरीद लेते हैं, क्योंकि यूएस डॉलर एक स्टेबल करेंसी है और America काफी स्टेबल कंट्री है World Wars के टाइम पर। तो बहुत सारे लोगों ने जाकर यूएस डॉलर खरीदा, जिससे कि यूएस डॉलर की वैल्यू बढ़ गई। 1944 में जब वर्ल्ड वॉर टू अपने अंतिम मौकाम पर थी, तब 44 एलाइड कंट्रीज साथ में आई और इन्होंने डिसाइड किया कि हम अपनी करेंसीज को स्टेबल रखने के लिए अपनी करेंसीज को यूएस डॉलर के साथ लिंक कर देंगे और यूएस डॉलर गोल्ड के साथ लिंक्ड रहेगा। और एलाइड कंट्रीज ने ऑब्वियसली वर्ल्ड वॉर टू जीती और यूएस डॉलर इसी तरह से दुनिया की इंटरनेशनल करेंसी बन गया। इसके बाद इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और यूनाइटेड नेशंस जैसी ऑर्गेनाइजेशंस की स्थापना करी गई, जहां पर America ने एक बहुत अहम भूमिका निभाई। ऐसी ही एक थी G A T T, the General Agreement on Tariffs and Trade, जिसे 1947 में फाउंड किया गया 23 कंट्रीज के द्वारा। इन कंट्रीज ने डिसाइड किया कि हम इकोनॉमिक ग्रोथ को बूस्ट करने के लिए अपने बीच में जो ट्रेड बैरियर्स हैं उसे घटा देंगे। इसका मतलब था कि हम स्वदेशी नेशनलिज्म को प्रमोट करने की जगह हम इंटरनेशनल ट्रेड और ग्लोबलाइजेशन को बढ़ावा देंगे। यही चीज बाद में जाकर डब्ल्यूटीओ में बन गई 1995 में। 1950 के बाद America और Soviet Union दो सबसे बड़ी सुपर पावर्स बन के निकली और यहां शुरुआत हुई कोल्ड वॉर की। USA और Soviet Union के बीच में जो जंग थी उसे कोल्ड वॉर कहा जाता है। ये एक आइडियोलॉजिकल वॉर थी कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म के बीच में, लेकिन एक दूसरे से डायरेक्टली लड़ने की जगह इन दोनों कंट्रीज ने प्रॉक्सी वॉर खेली। मतलब अपने एक देश में एक दूसरे से जाकर नहीं लड़ेंगे, दूसरी कंट्रीज में जाकर इन्होंने लड़ाई करनी शुरू करी। जिन जिन देशों में USA को लगता था कि कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी फैलने लग रही है, वो जाकर उन देशों में सरकारें गिरा देते थे। कभी ऑपोजिशन की पैसे से फंडिंग करके, तो कभी टेररिस्ट रेबल ग्रुप्स की फंडिंग करके, तो कभी डायरेक्टली असैसिनेट करके रेवोल्यूशनरीज को। जैसे कि बोलिवियन कूप में 1964 के चे गुएवारा को सीआईए के ऑपरेटिव्स ने एग्जीक्यूट किया। ऑपरेशन साइक्लोन में अफगानिस्तान में जाकर तालिबान मिलिटेंट्स की फंडिंग करी ताकि Soviet Union का इन्फ्लुएंस रोका जा सके, और उसी की वजह से यहां पर टेररिस्ट ग्रुप्स की भी शुरुआत हुई। ऐसी ही कहानियां सुनने को मिली Brazil, Chile, Argentina, Iran, Congo, Dominican Republic और कई सारे एग्जाम्पल्स हैं ऐसे देशों से। इतने सारे देशों की इंटरनल पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करने की वजह से बहुत सारे देश डायरेक्टली डिपेंडेंट बन गए USA पर, जिसकी वजह से America और भी ज्यादा पावरफुल बन गया। यही रीजन है कि आज के दिन 800 से ज्यादा मिलिट्री बेसेस हैं America के 70 से ज्यादा अलग-अलग देशों में। और कोल्ड वॉर के दौरान ये सब अचीव करने के लिए America को बहुत सारा पैसा स्पेंड करना पड़ा मिलिट्री पर, जिसकी वजह से आज के दिन America की मिलिट्री पावर बेस्ट है दुनिया में। और ये कोई इतनी अच्छी चीज नहीं है, वीडियो के एंड में बताऊंगा मैं क्यों।
1949 में America ने नेटो अलायंस बनाई यूरोपियन कंट्रीज के साथ Soviet Union के इन्फ्लुएंस को रोकने के लिए, और ये नेटो अलायंस आज के दिन तक एग्जिस्ट करती है। इसी की वजह से ही America हमेशा ही कोऑपरेटिव रहा है वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के साथ, और ज्यादातर वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज America पर काफी डिपेंडेंट रही इतने सालों के लिए, क्योंकि उनकी खुद की इकोनॉमीज डिस्ट्रॉय हो चुकी थी और America काफी पावरफुल निकला था। इन सब बुरी चीजों के लिए पूरे देश को ब्लेम करना सही नहीं होगा यहां पर, क्योंकि ढेरों प्रेसिडेंट्स आए USA में, जिनमें से कुछ प्रेसिडेंट्स ऐसे थे जो मिलिट्री पावर पर फोकस करते थे, जैसे कि Ronald Reagan, Richard Nixon, George Bush और डोनाल्ड ट्रंप। लेकिन दूसरी तरफ कुछ प्रेसिडेंट्स ऐसे थे जो पीसफुल अलायंसेस बनाने पर फोकस करते थे और उनका मिलिट्री में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं था, जिसकी वजह से देश आगे बढ़ा है पीसफुली। जैसे कि अल गोर एक वाइस प्रेसिडेंट थे USA के, Roosevelt, Woodrow Wilson, Jimmy Carter और बराक ओबामा। वुडरो विल्सन वो प्रेसिडेंट थे USA के जिन्होंने डिसीजन लिया कि America को बाहर ही रखा जाएगा वर्ल्ड वॉर वन से, और सिर्फ तभी इंटरफियर किया इन्होंने 1917 में जब पता लग रहा था कि America के इंटरफेरेंस से ये वॉर खत्म हो सकती है। इन्होंने लीग ऑफ नेशंस की भी शुरुआत करी थी, जो कि एक इंटरनेशनल बॉडी थी यूनाइटेड नेशंस की ही तरह, और यूनाइटेड नेशंस से पहले शुरू करी गई थी। एक अटेम्प्ट था पूरी दुनिया में पीस लाने का। तो कोल्ड वॉर के समय दुनिया का नक्शा कुछ ऐसा दिखता था। ऑलमोस्ट हर एक देश या तो America के साथ था या Soviet Union के साथ था। तो कोई हैरानी की बात नहीं थी कि जब सारे देश या तो इस तरफ जाएंगे या उस तरफ जाएंगे, इससे ये दोनों ही देश और पावरफुल बन गए, ये दोनों देश सुपर पावर बन गए। और 1990s के बाद जब Soviet Union टुकड़ों में बिखर गया, उसके बाद ऑब्वियसली सिर्फ एक ही सुपर पावर देश रह गया दुनिया में, जो कि था America. अब ये सारे रीजंस तो जियोपॉलिटिकल थे, लेकिन इसके अलावा कुछ इंटरनल रीजंस भी थे जिसकी वजह से America इतना बड़ा पावरफुल सुपर पावर बन पाया। एक ऐसा ही बड़ा इंटरनल रीजन है कि America की जो पॉलिसीज थी वो हमेशा टैलेंट को अट्रैक्ट करती थी, अच्छे इमिग्रेंट्स को अट्रैक्ट करती थी अपने देश में। कितने सारे एग्जाम्पल्स हैं इसके, और ये रीजंस आज के दिन तक भी वैलिड हैं। खुद ही सोचकर देखो, कल्पना चावला, सुनीता विलियम्स, सत्या नडेला, कितने ऐसे इंडियंस हैं जो America में जाकर सक्सेसफुल बने। एल्बर्ट आइंस्टाइन एक जर्मन जो America में जाकर बड़े पॉपुलर हुए। इलॉन मस्क एक साउथ अफ्रीकन जो America में आए, इतने सक्सेसफुल बने। America की जो पॉलिसीज हैं और जो उनका कल्चर है वो टैलेंट को बढ़ावा देता है, इनोवेशन को प्रमोट करता है। लेकिन इतनी पावरफुल सुपर पावर बनने के बाद भी दोस्तों, ग्राउंड रियलिटी क्या है America में एक आम आदमी की? America का जो होम ओनरशिप रेट है वो सिर्फ 65.8% था 2020 में, यानी 30% से ज्यादा लोगों के पास अपने खुद के घर नहीं है। America दुनिया की one of the most unequal countries है। टॉप 1% लोगों के पास 42.5% वेल्थ है देश की। हेल्थ केयर सिस्टम America का बहुत ही ज्यादा महंगा है और खराब है। ओबेसिटी लेवल्स एक बहुत ही कमाल के लेवल तक पहुंच चुके हैं America में। ढेरों स्टूडेंट्स अपनी कॉलेज ट्यूशन फीस अफोर्ड नहीं कर पाते। इतना महंगा है कॉलेज में पढ़ना America में कि करोड़ों के कर्ज में डूब जाते हैं वहां पर स्टूडेंट्स। इसके साथ ही साथ America में कोई ढंग के गन लॉज नहीं है। 600 से ज्यादा मास शूटिंग्स हुई थी सिर्फ एक साल के अंदर अंदर 2020 में America में, जिसकी वजह से 3000 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। तो शायद इतना सारा पैसा मिलिट्री पर खर्च करने की जगह अगर America ने अपने लोगों की डेवलपमेंट में ये पैसा खर्च किया होता तो शायद इस सुपर पावर के कुछ मायने होते। आज के दिन जो नॉर्वे, डेनमार्क, स्वीडन जैसी कंट्रीज हैं, ये America से कितनी आगे निकल चुकी हैं ह्यूमन डेवलपमेंट के मामले में, लेकिन इन कंट्रीज को कोई सुपर पावर नहीं बुलाता क्योंकि शायद ये कंट्रीज economically इतनी पावरफुल नहीं है, इनकी मिलिट्री इतनी पावरफुल नहीं है, लेकिन एक आम आदमी के लिए जीवन बिताना इन नॉर्डिक कंट्रीज में बेहतर है America के कंपैरिजन में। तो इस वीडियो से अगर कोई लेसन मिलता है तो वो ये है कि किसी भी देश को सुपर पावर बनने के पीछे नहीं भागना चाहिए, बस अपने देश को बेहतर बनाने पर फोकस करो, अपने लोगों की जिंदगी सुधारने पर फोकस करो, इस सुपर पावर के सपने रहने दो। उम्मीद है ये इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइए कि ऐसे और कौन से टॉपिक्स पर आप वीडियोस देखना चाहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर, धन्यवाद।